हेलो एवरीवन, मैं उत्तम चौहान आप सभी का uttam academy में स्वागत करता हूं। देखिए, आज का जो हमारा विषय है वो बायोलॉजी का सेकंड चैप्टर पाचन तंत्र से रहेगा, digestive system से रहेगा। सबसे पहले तो मैं बता देता हूं, पिछली क्लास में हम सेल के बारे में डिस्कस कर चुके हैं, कोशिका क्या होती है, कोशिका क्या कार्य करती है। मेरा जो शरीर है वो कोशिका से मिलकर बना हुआ है। सेम ऐसे ही नेक्स्ट जो सिस्टम है वो digestive system है, जिसके बारे में आज अपन जानेंगे। देखिए, एक सिंपल सी बात तो मैं आपको ये बता देता हूँ, आपको किसी भी प्रकार की ये सोचने की जरूरत नहीं है कि ये साइंस चली हुई है। आप ये सोचो कि आपके शरीर का एक ऑर्गन है, वो क्या कार्य करता है, बस ये ये चीज आपको जानते हुए चलनी है, कौन सा ऑर्गन क्या कार्य करता है, ठीक है। और कुछ भी नहीं जानना इस चैप्टर में, कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपको समझ में ना आए, ठीक है भाई, क्लियर है। तो स्टार्ट करते हैं digestive system को। सबसे पहले तो मैं बताता हूं कि digestive system होता क्या है। सबसे पहले तो सिंपल सिंपल भाषा में समझे, पाचन तंत्र। पाचन का मतलब किसी भी चीज को पचाना। अभी सिंपल सी बात है, पचाना क्यों पड़ रहा है? देखिए, जो मैं भोजन खाता हूं, जो सुबह मैंने भोजन खाया था, कुछ भी खाया था, रोटी खाई थी, सेब खाया था, संतरा खाया था, कुछ भी खाया था, जितना भी चीज मैं खाता हूं, जो भी फूड खाता हूं, वो फूड होता मेरा कॉम्प्लेक्स फूड। कैसा फूड होता अभी मेरा जो फूड होता वो होता अभी कॉम्प्लेक्स फूड, जिसको बोलते हैं जटिल भोजन। जटिल भोजन। देखिए, जो भी चीज आप खाते हो वो जटिल भोजन होते हो। मान के चलो ये कोई जटिल भोजन है, ठीक है। और उस जटिल भोजन को देखिए, मेरा शरीर उस फूड को नहीं पहचानता है, कॉम्प्लेक्स फूड को नहीं पहचानता है। मेरा जो शरीर है, अंदर का जो हिस्सा है, वो केवल व केवल सिंपल भोजन को पहचानता है, सिंपलेस्ट फूड को पहचानता है। तो सिंपल सी बात है, digestive system का मतलब क्या होता है, जो आप कॉम्प्लेक्स फूड खाते हो उसको किसमें बदलना, सिंपलेस्ट फॉर्म में बदलना, सिंपलेस्ट फॉर्म में बदलना क्या कहलाता है अभी आपका digestive system कहलाता है। क्लियर अभी? तो ये सिंपल सी बात है, सिंपल का मतलब कोई भी सिंपलेस्ट फूड में बदल सकता है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ। देखिए, आप जो कार्बोहाइड्रेट खाते हो, आप फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूं, आप जो कार्बोहाइड्रेट खाते हो, जो बच्चा कार्बोहाइड्रेट, जिसको ये नहीं पता कार्बोहाइड्रेट क्या होती है, तो मैं बता देता हूं, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन या फिर मैं कहूं फैट, ये सारे के सारे आपके न्यूट्रिएंट्स हैं। न्यूट्रिएंट्स का मतलब पौष्टिक तत्व हैं जो आपको क्या करते हैं, पोषण देते हैं। केवल शरीर, आपने कुछ भी खाया, रोटी खाई, कुछ भी खाया, बायोलॉजी ये नहीं मानती कि आपने रोटी खाई, बायोलॉजी मानती है कि आपने कार्बोहाइड्रेट खाई, प्रोटीन खाई, विटामिन खाई, फैट खाई, ये सब चीज खाई। अब सिंपल सी बात ये आती है कि ये जो कार्बोहाइड्रेट है, इसको भी, ये भी जटिल है, इसको भी सिंपल बनाता है कौन भी, आपका digestive system. देखिए, इतना अच्छा, इतनी अच्छी मशीन आपके अंदर लगी हुई है शरीर के अंदर, वो तोड़ मरोड़ के उसको क्या कर देती है, बिल्कुल सिंपल कर देती है। अब देखिए सिंपल सी बात, मेरा शरीर कार्बोहाइड्रेट को नहीं जानता, लेकिन किसको जानता अभी, ग्लूकोज को जानता है। किसको जानता अभी, glucose C six H twelve O six को जानता है। तो इसका सिंपल फॉर्म कौन है, ग्लूकोज। कौन बदलेगा इसको सिंपल में, इसको बदलेगा कौन भी, digestive system बदलेगा। अब digestive system में कौन बदलेगा मैं आपको बताऊंगा। ये पूरा का पूरा डायग्राम आपको दिख रहा होगा।
डायग्राम मैंने इसलिए दिखाया है क्योंकि डायग्राम से बहुत ज्यादा क्वेश्चन आते हैं। अभी hssc जो है cet की का बैच चल रहा है, ये मान सकते हो आप, ये कोई भी कंपटीशन एग्जाम है उसमें डायग्राम से अच्छे खासे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अब देखिए कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में बदलेगा, प्रोटीन किसकी बनी होती है? अमीनो एसिड की बनी होती है, तो अमीनो एसिड में बदलेगा, अमीनो एसिड में बदलेगा। और फैट को फैटी एसिड में बदलेगा, फैटी एसिड में बदलेगा, या फिर मैं कह सकता हूं फैट को ग्लिसरॉल में बदलेगा। फैट जो होता है वो किसका बना होता है? ग्लिसरॉल या फैटी एसिड का बना हुआ होता है। क्लियर अभी? तो ये सिंपल भोजन में बदलता है आपका digestive system. इतना सिंपल क्वेश्चन भी आपसे पूछ लिया जा सकता है कि digestive system किसको किस में बदलता है, तो आपको ये बात याद रखनी है किसको किस में बदलता है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो क्योंकि इसी पे मैं डायग्राम के ऊपर ही पूरा का पूरा समझाने वाला हूं। वैसे अगर नेक्स्ट स्लाइड करता तो मैं आपको पीडीएफ ये दे सकता था, लेकिन अब मैं इसको इसी के ऊपर समझाने की कोशिश करूंगा। ये डायग्राम आपको दिख रहा होगा। देखिए होता क्या, सबसे पहले मैं समझाने की कोशिश करता हूं। देखिए मैंने जो भी सबसे पहले भोजन खाया, भोजन को खाते ही सबसे पहले मेरी tongue, मैंने कहने का मतलब जीभ, जीभ ने क्या कहा भी, जीभ ने बताया स्वाद, क्या बताया अभी, टेस्ट। उसके बाद भोजन गया दांतों के पास, दांतों ने क्या किया अभी, भोजन को चबाना स्टार्ट कर दिया। उसके बाद भोजन यहां से होता हुआ, अब देखिए भोजन को चबा दिया गया, स्वाद बता दिया गया, लेकिन भोजन को पचाया नहीं गया अभी। अभी पचाने के लिए कोई ऑर्गन सहायक नहीं करेगा, पचाने के लिए ग्लैंड सहायता करेंगी। कौन सहायता करेंगी? ग्लैंड, क्योंकि ग्लैंड एंजाइम स्रावित करेगी। मैं आपको बताऊंगा आगे कौन सी ग्लैंड कौन सी एंजाइम स्रावित करेगी और कौन सा कार्य करेगी। क्लियर हुई? उसके बाद भोजन यहां से ओइसोफेगस से होता हुआ स्टेमक के अंदर चला जाता है। स्टेमक का मतलब आमाशय में चला जाता है। वहां के बाद उसके अंदर पैनक्रियाज और लीवर से या फिर स्टेमक से तरह तरह के एंजाइम रिलीज होते हैं और भोजन को क्या कर देते हैं भी, पचा देते हैं। पचाने का मतलब कॉम्प्लेक्स को किस में बदल देते हैं, सिंपलेस्ट में बदल देते हैं। फिर भोजन कहां पर जाता है, फिर जाता है आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन के पास। ये देखिए ये स्मॉल इंटेस्टाइन मैं आपको यहां पर दिखा देता हूं। यहां से भोजन मैंने खाया, ये इसोफेगस के थ्रू ये आपके स्टेमक में चला जाता है। ये आपका लीवर है, ये यहां पर नीचे आपको पैनक्रियाज दिख रही है। पैनक्रियाज का मतलब अग्नाशय है, ठीक है। यहां पर सारा फंक्शन होने के बाद अब भोजन पच चुका है, कहने का मतलब डाइजेस्ट हो चुका है, ठीक है। डाइजेस्ट होने के बाद यहां पर मौजूद है स्मॉल इंटेस्टाइन, बहुत लंबी चौड़ी मतलब एक नली है, नलकी है, लगभग मान सकते हो लंबी मान सकते हो 6 मीटर के करीब जो है इसकी लंबाई होती है औसतन। यहां पर भोजन एब्जॉर्ब होगा। अब देखिए सिंपल सी बात है, ये इतना फंडामेंटल हुआ क्यों है? ये इसलिए हुआ, भोजन को पचाया इसलिए गया है ताकि न्यूट्रिएंट्स जो है ब्लड क्या कर सके, एब्जॉर्ब कर सके, ठीक है। अब देखिए इस फैक्ट्री ने प्रोडक्ट तो बना दिया, लेकिन प्रोडक्ट को लेके या एब्जॉर्ब करके कौन जाएगा भाई? आपके पास स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर ब्लड वेसल्स मौजूद हैं, वो ब्लड के अंदर ग्लूकोज को क्या कर लेंगी, खींच लेंगी। क्लियर भी? उसके बाद भोजन लार्ज इंटेस्टाइन के थ्रू कहां पर, एनएस के थ्रू बाहर पर क्या हो जाएगा अभी, एक्सक्रेट हो जाएगा। अब भोजन निकल आएगा, ये वेस्ट मटेरियल कहलाएगा। वेस्ट मटेरियल कहां से एक्सक्रेट हो जाएगा, तो आपके एनएस के थ्रू एक्सक्रेट हो जाएगा।
अब देखिए अपन ने digestive system के अंदर क्या क्या जाना। देखिए digestive system के अंदर अगर मैं बात करूं क्या क्या देखा, तो सबसे पहले अपन ने इंटेक किया, भोजन को मुख के अंदर इंटेक किया, उसके बाद भोजन को डाइजेस्ट किया। डाइजेस्ट का मतलब ये तरह तरह के एंजाइम ने क्या किया भाई, भोजन को डाइजेस्ट किया। डाइजेस्ट का मतलब पाचन किया। उसके बाद भोजन को एब्जॉर्ब किया। एब्जॉर्ब का मतलब एब्जॉर्प्शन किया। एब्जॉर्प्शन का मतलब भोजन को अवशोषित किया। उसके बाद भोजन को क्या कर दिया भाई, बाहर निकाल दिया। कहने का मतलब एक्सक्रेट कर दिया, एक्सक्रेट कर दिया। एक्सक्रेट का मतलब बाहर। कहने का मतलब चार प्रोसेस के थ्रू आपका क्या बना हुआ है भाई, digestive system बना हुआ है। ये मैं थोड़ा थोड़ा इसको एक्सप्लेन करता हुआ चलूंगा, एक मिनट के लिए आप ये मान के चलो जो मैंने यहां से भोजन खा के सारा सिस्टम करके बाहर निकाल दिया है, ये मैंने एक बार आउटर व्यू दिया है, ठीक है। अब इसको डिटेल में पढ़ने की कोशिश करते हैं। देखिए डिटेल में पढ़ने की कोशिश करते हैं, इसको इरेज कर रहा हूं मैं, ऑल क्लियर कर रहा हूं। <coughs> देखिए भाई digestive system दो चीजों से मिलकर बना हुआ है। एक तो होती है आपकी एनिमेल्ट्री कैनाल, एनी, ये कलर को चेंज कर लेता हूं, दो चीजों से मिलकर बना हुआ है, किस किस से, एक तो एनिमेल्ट्री कैनाल, एनिमेल्ट्री कैनाल, ठीक है, जिसको आहार नाल भी बोल सकते हो, ये पूरी की पूरी नली जो है एलिमेंट्री कैनाल है। और दूसरा हिस्सा मौजूद है भी ग्लैंड। ग्लैंड का मतलब होता है ग्रंथियां। ग्रंथि के बारे में मैं थोड़ी डिटेल बता देता हूं क्या होती हैं ग्रंथि, ठीक है। उससे पहले मैं एक बार एलिमेंट्री कैनाल के बारे में बताता हूं। ये यहां से लेकर मुख से स्टार्ट होके लास्ट एनएस तक ये पूरा का पूरा फेज जो है ये एलिमेंट्री कैनाल कहलाता है। इसकी जो लंबाई जो होती है वो लगभग 9 मीटर के करीब होती है। कितनी होती है भी? 9 मीटर के करीब होती है पूरी एलिमेंट्री कैनाल के अंदर। एलिमेंट्री कैनाल में कौन कौन आते हैं, कौन कौन से ऑर्गन आते हैं, कई बार क्वेश्चन आ जाता है। तो एलिमेंट्री कैनाल में सबसे पहले माउथ आता है। माउथ का मतलब मुख आता है। मुख के अंदर क्या होते हैं भी, आपके teeth होते हैं और आपकी tongue कहने का मतलब जीभ होती है। कौन होती है भी? जीभ होती है। उसके बाद एक ओइसोफेगस, ओइसोफेगस, ये यहां पर ये नली, ये नली जो है ये ओइसोफेगस होती है, ये ओइसोफेगस होती है। उसके बाद ओइसोफेगस के बाद यहां पर देखिए स्टेमक मौजूद होता है। किसके अंदर स्टेमक मौजूद होता है? आहार नली के, आहार मतलब जो एलिमेंट्री कैनाल है उसकी बात मैं कर रहा हूं। उसके बाद, उसके बाद कौन मौजूद होता है? अब देखिए होने को तो लीवर भी मौजूद होता है, लेकिन लीवर के अभी एक ग्रंथि है। इधर भी एक सलाइवरी ग्लैंड थी जिसको लार ग्रंथि कहती है। ग्रंथि को मैंने काउंट नहीं किया है किसमें, एलिमेंट्री कैनाल में। उसके बाद स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन और एनएस, इन सभी से मिलकर आपके किसका निर्माण होता है? अभी ये 9 मीटर का फेज जो है एलिमेंट्री कैनाल का निर्माण होता है। ये किसी भी प्रकार का भोजन नहीं करती, नहीं मतलब पाचन नहीं करती, भोजन का पाचन किसी भी प्रकार से नहीं करती। एलिमेंट्री कैनाल का कोई भी ऑर्गन पाचन का कार्य नहीं करता है, ये केवल एक फेज है जो यहां से भोजन को यहां तक लेके आता है। अब आप कहोगे कि सर ये डाइजेशन का कार्य कौन करता है? तो भाई डाइजेशन का कार्य आपकी ग्लैंड्स करती हैं, ग्रंथियां करती हैं जो आपके digestive system में मौजूद होती हैं। सबसे पहले तो मैं ग्रंथियों के बारे में थोड़ा डिटेल में बता देता हूं, ग्रंथियां होती क्या है। एक स्लाइड ले लेता हूं मैं। देखिए ग्लैंड्स के बारे में बता रहा हूं मैं आपको। ग्लैंड्स, ग्रंथियां, रियल में ग्रंथि जो होती हैं, ग्रंथियां जो होती हैं, ये ऑर्गन्स ही होती हैं। ऑर्गन का मतलब अंग ही होती हैं, ऑर्गन्स ही होती हैं। इनको अलग से काउंट किया क्यों किया गया मैं आपको बताता हूं। ये जो ऑर्गन होते हैं ये अलग प्रकार के केमिकल रिलीज करते हैं। क्या रिलीज करते हैं अभी? केमिकल का स्त्रावण करते हैं। अब ये जो केमिकल जो हैं, जो स्त्रावित करते हैं कौन भी ग्लैंड्स, वो तरह तरह के कार्य करते हैं। फॉर एग्जाम्पल ग्लैंड्स जो होती हैं वो मेनली दो प्रकार की होती हैं। एक तो होती है आपकी एक्सोक्राइन ग्लैंड, एक्सोक्राइन ग्लैंड जिसको बाह्य स्रावी ग्रंथि बोलते हैं, बाह्य स्रावी ग्रंथि बोलते हैं। और एक होती है भी आपकी एंडोक्राइन, एंडोक्राइन जिसको अंतःस्रावी ग्रंथि बोलते हैं, अंतःस्रावी। देखिए बाह्य स्रावी और अंतःस्रावी हिंदी में क्यों नाम पड़े? देखिए बाह्य का मतलब बाहर से केमिकल का स्रावण करती है, बाहर से का मतलब डक्ट के थ्रू केमिकल्स को रिलीज करती हैं। और ये जो है डायरेक्ट, डायरेक्ट का मतलब सतह पर चिपकी होती है और केमिकल का रिलीज करती हैं। अब देखिए क्या क्या करती हैं। एक्सोक्राइन ग्लैंड जो होती हैं वो एंजाइम का स्रावण करती हैं। किन का स्रावण करती हैं बच्चा? एंजाइम का स्रावण करती हैं। और एंजाइम जो होते हैं आपके, सेम इधर इधर भी देख लेते हैं, अंतःस्रावी ग्रंथियां जो हैं वो हार्मोन का स्रावण करती हैं। किन का स्रावण करती हैं बच्चा? हार्मोन का स्रावण करती हैं। अब देखिए ये दोनों के दोनों केमिकल हैं। इधर जो हार्मोन है वो स्टिमुलेशन का कार्य करते हैं, कहने का मतलब किसी भी ऑर्गन को उत्तेजित करने का और तरह तरह के केमिकल रिलीज करवाने का कार्य करते हैं। इधर मैं बात करूं एंजाइम की, तो एंजाइम जो होते हैं वो पाचन का कार्य करते हैं। किसका कार्य करते हैं? पाचन का कार्य करते हैं। कहने का मतलब digestive system में किसका अहम रोल है? बाह्य स्रावी ग्रंथियों का अहम रोल है। ठीक है, तो अब इसके अंदर और कुछ मिक्स्ड ग्लैंड भी होती हैं। मिक्स्ड का मतलब, मिक्स्ड का मतलब जो एंजाइम प्लस एंजाइम के साथ क्या रिलीज करती हैं भी? हार्मोन का भी स्त्रावण करती हैं। एंजाइम के साथ किसका स्त्रावण करती हैं? हार्मोन का भी स्त्रावण करती हैं। ठीक है भाई, क्लियर है। तो ये आपको ग्लैंड मैंने थोड़ा बताया, वैसे ग्लैंड का टॉपिक मैं अलग से करवाऊंगा भाई, अलग से करवाऊंगा, लेकिन ये थोड़ा इसलिए बता दिया ताकि आप को पता चल जाए ये ग्लैंड्स होती क्या। ये अब इधर आ जाओ भाई, ग्रंथियों के बारे में मेरे हिसाब से आपको पता चल गया होगा। इस चैप्टर के अंदर कहने का मतलब digestive system में अपन बाह्य स्रावी ग्रंथियों की बात करेंगे जो बाहर से डक्ट के थ्रू एंजाइम का स्त्रावण करती हैं। किसका स्त्रावण करती है बच्चा? एंजाइम एंजाइम का स्रावण करती हैं। क्लियर भी? एंजाइम के बारे में मैं आपको बता देता हूं, दो चार बातें बता देता हूं, डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं एंजाइम के अंदर। एंजाइम के बारे में क्वेश्चन पूछा जाएगा, एंजाइम नेचुरल रूप से क्या है? तो एंजाइम नेचुरली प्रोटीन होते हैं। क्या होते हैं बच्चा? प्रोटीन होते हैं। एंजाइम नेचुरली प्रोटीन होते हैं। केमिकल रूप से ये कैटालिस्ट होते हैं। कैटालिस्ट का मतलब क्या होता है, देखिए मैं आपको बताता हूं। कैटालिस्ट कौन होते हैं? कैटालिस्ट का मतलब होता है अभी जो रिएक्शन को तेज कर दे, उत्प्रेरक। हिंदी में क्या कहते हैं बेटा? उत्प्रेरक कहते हैं, जो रिएक्शन को क्या कर दे भाई, तेज कर दे। रिएक्शन की, किसकी रिएक्शन को तेज करते हैं भाई एंजाइम? पाचन की क्रिया को, पाचन की क्रिया को तेज करते हैं। अब सिंपल सी बात ये हुई, अगर आपके शरीर में एंजाइम नहीं होंगे, अगर आपके शरीर में एंजाइम नहीं होंगे तो आपका भोजन पचेगा नहीं, पड़ा रहेगा शरीर के अंदर। कहने का मतलब ये एलिमेंट्री कैनाल कोई भी रोल अदा नहीं करेगी अगर एंजाइम नहीं होंगे। तो सिंपल सी बात, एक एग्जांपल लेके देखो, आप भोजन को क्या करो, चबा वबा के क्या करो, किसी में मतलब, मतलब कुंड वुंड में कहीं पर भी डाल दो, ठीक है, क्या वो डाइजेस्ट हो जाएगा? नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वहां पर एंजाइम नहीं है। अगर मैं शरीर के अंदर लेके जाता हूं तो शरीर में एंजाइम मौजूद हैं, वो उसको डाइजेस्ट करके चार पांच घंटे में उसको क्या कर देंगे, बिल्कुल तोड़ मरोड़ करके क्या कर देंगे, पूर्ण रूप से डाइजेस्ट कर देंगे। क्लियर भी? तो वो डाइजेस्ट कौन करते हैं भी? आपके एंजाइम करते हैं। एंजाइम का मतलब आप जो आपके प्रोटीन करते हैं, आपके कैटालिस्ट करते हैं। क्लियर भी? अब मैं बात करता हूं ये कौन कौन सी ग्रंथियां हैं जो पाचन में रोल अदा करती हैं। डायरेक्ट आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पाचन में रोल अदा करने वाली ग्रंथियां कौन सी होती हैं। तो बाह्य स्रावी ग्रंथियां, कहने का मतलब एक्सोक्राइन ग्लैंड होती हैं, जिसमें सबसे पहले तो जो मुख के अंदर मौजूद होती है यहाँ पर, जिसको सलाइवरी ग्लैंड बोलते हैं, सलाइवरी ग्लैंड बोलते हैं, लार ग्रंथि बोलते हैं। कौन सी ग्रंथि बोलते हैं बच्चा? लार ग्रंथि बोलते हैं। उसके बाद दूसरे नंबर पर स्टेमक की दीवार पर, यहां पर स्टेमक की दीवार पर एक ग्रंथि होती है जिसको बोलते हैं गैस्ट्रिक ग्लैंड, या फिर हिंदी में इसको बोलते हैं जठर ग्रंथि बोलते हैं। कौन सी ग्रंथि बोलते हैं भाई? जठर ग्रंथि बोलते हैं। उसके बाद तीसरी शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि, ये यहाँ पर लीवर मौजूद है, ये यहाँ पर लीवर मौजूद है। लीवर को मैं हिंदी में लीवर लिख रहा हूं क्योंकि कई बार लीवर ऐसे लिखा हुआ मिल जाता है, हिंदी मीडियम वालों के साथ धोखा हो जाता है, ठीक है, धोखा हो जाता है। तो धोखे की तो कोई बड़ी बात नहीं है, किसके साथ क्या धोखा हो जाए किसी को कुछ पता नहीं होता, ठीक है भाई, ठीक है। <clears throat> तो ये चीज देखिए, उसके बाद मैं बात करता हूं लीवर, जठर ग्रंथि। उसके बाद यहां पर पैनक्रियाज ग्लैंड को भी इधर ले लेता हूं मैं, क्योंकि वैसे होती तो ये मिक्स्ड ग्लैंड है, पैनक्रियाज अग्नाशय ग्रंथि होती तो मिक्स्ड ग्लैंड है, हार्मोन प्लस एंजाइम का स्रावण करती है, लेकिन मैं इधर ही ले लेता हूं। स्मॉल इंटेस्टाइन भी एक ऑर्गन के साथ किसका, ग्लैंड का कार्य करती है। ये मैं आपको बिल्कुल डिटेल में जब स्मॉल इंटेस्टाइन करवाऊंगा जब आपको बता दूंगा। कहने का मतलब ये दो प्रकार के फेज के थ्रू आपका क्या कंप्लीट होता है अभी, digestive system कंप्लीट होता है, ठीक है। तो बहुत ही मतलब मुद्दतों बाद कह सकते हो आप, ठीक है, ये चीज सीखने को मिली है कि भी क्या कर रहे हैं, क्या <clears throat> मतलब ये जो digestive system जो है, वैसे तो भी अपन रोज करते हैं, भी digestive system तो शरीर रोज करता है, लेकिन सीखते अपन नहीं है, जानते अपन नहीं है, ठीक है। आप ये सोच रहे हो कि ये पढ़ाई है, भाई पढ़ाई के साथ आपके शरीर के बारे में भी तो जान रहे हो। बायोलॉजी की तो आप पढ़ाई सोचो ही मत तो ही अच्छा रहेगा, बायोलॉजी को तो आप पढ़ाई सोचो ही मत। क्लियर भी? चलो भाई नेक्स्ट पे चलते हैं। <clears throat> अब मैं एक एक ऑर्गन लेके चलता हूं। ऑर्गन का मतलब एक ऑर्गन को लेके चलूंगा। देखिए सबसे पहले जो डाइजेशन जो होता है वो सबसे पहले कहां से स्टार्ट होता है, मुख से स्टार्ट होता है। अब एक बार थोड़ा डायग्राम को मैं पूरा का पूरा बता देता हूं, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। ये यहां पर आपको ऑर्गन्स क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। देखिए डायग्राम को मैं क्लियर कर देता हूं, पूरा का पूरा डायग्राम अच्छे से बता देता हूं मैं। देखिए यहां से स्टार्ट होना, यहां पर सबसे पहला जो भाग है ये वाला भाग पूरा का पूरा, इसको बोलते हैं मुख। क्या बोलते हैं भी? मुख, जिसके अंदर ओरल कैविटी भी बोलते हैं, ओरल कैविटी भी बोलते हैं, ठीक है। जिसके अंदर tongue, tongue, जीभ, teeth और सलाइवरी ग्लैंड, ये तीन ऑर्गन मौजूद होते हैं, ठीक है। tongue, सलाइवरी ग्लैंड, ठीक है, और यहां पर teeth भी आपको मिलेगा, teeth, ये तीन चीज मौजूद होते हैं। तो ठीक है, तो मुख जो होता है, माउथ जो होता है, मुख जो होता है, वो digestive system का पहला, पहले का मतलब फर्स्ट, प्रथम ऑर्गन होता है, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद यहां पर ये, ये जो ये नली जो है, ये नलकी जो है, इसको बोलते हैं ओइसोफेगस। क्या बोलते हैं? ओइसोफेगस। क्लियर भी? उसके बाद यहां पर जो ये फेज जो होता है, ये फेज, ये वाला फेज, जहां पर रेस्पिरेशन और डाइजेशन, कहने का मतलब भोजन भी जाता है और रेस्पिरेशन का मतलब श्वसन भी जाता है, एक कॉमन फेज जो होता है उसको बोलते हैं फेरिक्स। फेरिक्स के बाद दो नलकियों में डिवाइड हो जाता है ये, एक यहां पर रेस्पिरेटरी, एक रेस्पिरेटरी ट्रैक मतलब ट्रैकिया में चला जाता है और एक यहां पर ओइसोफेगस में चला जाता है। क्लियर? इसको भी मैं क्लियर करवाऊंगा बिल्कुल अच्छे से। देखो मैं बताता हूं आपको होता क्या है। यहां पर जैसे कि ये एक फेज है, इसको अपन बोल रहे हैं फेरिक्स। क्या बोल रहे हैं बच्चा? फेरिक्स बोल रहे हैं। यहां पर भोजन भी साथ जाएगा, भोजन भी साथ जाएगा और प्लस में गैसेस भी साथ जाएंगी, जो आप श्वसन करते हो, रेस्पिरेशन करते हो, दोनों के दोनों चीजें साथ जाती हैं। लेकिन इसके आगे जाने के बाद होता क्या है, यहां पर तो श्वसन नली और यहां पर आपकी क्या भी आहार नली, दो अलग अलग नलियों में बट जाता है। ये मान के चलो ये श्वसन नली है और ये क्या भी आहार नली है। ये यहां पर ये आहार नली है, बाद में आहार नली होती है, ये आहार नली है, ये श्वसन नली है। ये मैं लिख देता हूं, ये ओइसोफेगस है, ओइसोफेगस है और ये ट्रैकिया है, ट्रैकिया है, ट्रैकिया, ट्रैकिया श्वसन नली, ठीक है। अब देखिए भोजन फेरिक्स के बाद जब जाता है तो यहां पर एक वाल लगा होता है। वाल क्या होता है, जब भोजन यहां से ऐसे जाएगा, ऐसे नीचे की तरफ जाएगा। तो ये वाल लगा होता है, जैसे ही आप इसको निगलोगे तो ये जो वाल जो है ये नीचे की तरफ पड़ जाएगा और भोजन कहाँ नहीं जाएगा, श्वसन नली में नहीं जाएगा। अगर भोजन श्वसन नली में चला गया तो व्यक्ति की क्या हो जाएगी भाई, मृत्यु हो जाएगी। कई बार क्या होता है, थोड़ा भोजन छोटा टुकड़ा चला जाता है, इतनी देर तक दास उठती रहती है, मतलब खांसते रहते हो, ठीक है। तो ये भगवान ने ऐसी फॉर्मेशन की है कि यहां पर एक वाल लगाकर छोड़ दिया और इस वाल का नाम होता भी एपिग्लोटिस। क्या नाम होता बच्चा? इस वाल का नाम होता है एपिग्लोटिस। कई बार क्वेश्चन आ जाता है, भोजन को श्वसन नली में जाने से रोकने वाला वाल क्या कहलाता है? तो एपिग्लोटिस कहलाता है। क्या कहलाता है अभी? एपिग्लोटिस कहलाता है। अगर गलती से ये सिस्टम हो गया भी, अगर गलती से ये सिस्टम हो जाता है, कई बार क्या है <clears throat> खाते खाते हुआ कि है, इसकी रियलिटी बताऊं आपने, खाते खाते दिमाग हुआ कहीं और, दिमाग जा रहा है कहीं और, किसी और तो बात कर रहे हैं, पता नहीं क्या, क्या सोच रहे हैं, ठीक है। तो आपका माइंड सभी ऑर्गन्स को कौन कंट्रोल कर रहा है? माइंड कंट्रोल कर रहा है, लेकिन माइंड को तो आपने कहीं और बिजी कर दिया और वो बिजी होने के चक्कर में एपिग्लोटिस जो ना ये अपना कार्य को थोड़ा मतलब मिनी सेकंड के लिए मानकर चलो, माइक्रो सेकंड के लिए ये भूल जाता है और उस भूल में ही वो जो भोजन का टुकड़ा जो है अड़का मतलब, मतलब आपके जो ये श्वसन नली है इसके अंदर चला जाता है, ठीक है। चला जाता है तो जबकि जब पकड़ तो लेता है बंद तो हो जाता है, लेकिन थोड़ा चला जाता है तो उसको आप निकालते रहते निकालते रहते, मतलब निकालने के चक्कर में आपके क्या जाते हैं, लगभग जब तक आंसू नहीं आते ना, कई बार क्या हुआ बहुत अच्छे से मतलब गले के अंदर चला जाता है और बिल्कुल मतलब आंसू आने लग जाते हैं, उसके बाद ही वो ठीक होता है। पानी लेके देता, कोई पीछे थप्पड़ मारे, ठीक है, अपना मतलब आसपास में ये काम कर रहे हैं, ठीक है। तो आंसू तो याद आया, एक छोटी मोटी एक शायरी सी हो जा, शायरी के थी भी, भी एक आरजू थी, एक आरजू थी कि ऐसा होने लगे, एक आरजू थी कि ऐसा होने लगे, वो देखे हमें मुद्दतों बाद, क्या वो देखे हमें मुद्दतों बाद और रोने लगे, ठीक है भाई। तो रोने लगे, रोना मतलब कहीं से भी आ सकता है, तो ये इसका वास्तविकता से कोई संबंध है नहीं, ठीक है, वैसे ही आपके लिए है ये। तो एक क्या थी भी, एक आरजू थी कि ऐसा होने लगे, वो देखे हमें मुद्दतों बाद और रोने लगे, ठीक है। ऐसा होगा तो नहीं भी, ऐसा हो नहीं सकता किसी के साथ, लेकिन हो जाए तो अच्छा ही है, ठीक है। तो ये <clears throat> ये वाला जो था एपिग्लोटिस वाल के बारे में आपको बताया है, ये वाला फंक्शन क्लियर हो गया होगा। ये ट्रैकिया है, ये ओइसोफेगस, क्लियर। अब यहां से भोजन जाता हुआ ओइसोफेगस के कहां पर चला जाता है, स्टमक। स्टमक में चार से पांच घंटे ठहरता है भोजन। उसके बाद यहां पर लीवर, यहां पर पैनक्रियाज, यहां पर एंजाइम इसके अंदर मिल जाते हैं, ठीक है, और मिलकर भोजन को पचा देते हैं। फिर यहां पर स्मॉल इंटेस्टाइन में, फिर यहां से होता हुआ क्या एनएस के थ्रू बाहर निकल जाता है। क्लियर भी। अब एक एक ऑर्गन को लेकर चलते हैं। सबसे पहले मुख को ले लेते हैं। किसको ले लेते हैं? मुख को ले लेते हैं। और मुख देखिए भाई, यहां पर मैं इसको क्लियर कर रहा हूं एक बार के लिए, देखिए यहां पर मैं लिख लेता हूं माउथ, माउथ मुख।
मुख से रिलेटेड सबसे पहला क्वेश्चन तो यही आता है, रेस्पिरेटरी सिस्टम का प्रथम अंग क्या है। देखिए मैं प्रथम बोल रहा हूं, फर्स्ट बोल रहा हूं, ना कि प्राथमिक। प्राइमरी, प्राथमिक और प्रथम में फर्क है। प्राइमरी का मतलब इंपॉर्टेंट ऑर्गन और प्रथम का मतलब पहला ऑर्गन। तो प्रथम ऑर्गन, प्रथम ऑर्गन तो क्या है भाई, प्रथम अंग, डाइजेशन सिस्टम का प्रथम अंग कौन है भाई, मुख है। लेकिन अगर पूछे आपका प्राइमरी ऑर्गन कौन है तो स्मॉल इंटेस्टाइन की विलाई, जिसे आप क्या कहते हो भाई, digestive system की यूनिट कहते हैं। आगे स्मॉल इंटेस्टाइन में मैं आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है भाई, क्लियर है। उसके बाद भी देखना इधर प्रथम अंग है, मुख के अंदर मौजूद कौन होती है। सबसे पहले तो मौजूद मैं आपको बता देता हूं, tongue मौजूद होती है। tongue का मतलब जीभ मौजूद होती है। देखिए सबसे पहले आपको आता स्वाद, क्या आता भाई, टेस्ट। जैसे ही आप भोजन को मतलब इंटेक करोगे और क्या आ जाएगा भाई, स्वाद आ जाएगा। स्वाद आ जाएगा कि बिल्कुल स्वाद आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए आप कहोगे कि सर ये स्वाद कैसे आता है, ये tongue होती क्या है, इससे क्वेश्चन क्या क्या बन सकते हैं वो हमारे को बता दो, और तो सारा सिस्टम है पता है, ठीक है। देखिए जीभ से स्वाद का पता चलता है, ये आपको पता था, लेकिन जीभ के किस हिस्से से स्वाद का, कौन से स्वाद का पता चलता है, सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूं। जीभ जो है एक मांसपेशी है। क्या बच्चा, जीभ एक मांसपेशी है, मसल है। अगर और भी डिटेल में पूछेगा तो आपसे पूछेगा कि जीभ किस प्रकार की मांसपेशी है, तो यह एक स्केलेटन मसल है, कंकाल मांसपेशी है, कंकाल मांसपेशी है, ये बात आप याद रखना। चलिए जीभ के बारे में मैंने आपको ये बात बताई है। उसके बाद जीभ के बारे में और फैक्ट बताता हूं। जीभ जो होती है वो 10 सेंटीमीटर की होती है, जितनी छोटी होगी उतनी अच्छी होगी, जितनी लंबी होगी, लंबी समझ रहे हो, जीभ लंबी नहीं होनी चाहिए, छोटी होनी चाहिए, नहीं तो अपने खुद के दाता के नीचे आ जाएगी। क्लियर है? हाँ। उसके बाद जीभ जो होती है वो स्वाद बताने का कार्य करती है, ये बात मैं बताऊंगा। जीभ जो होती है पीछे यहां पर एक हड्डी होती है, ओएड हड्डी। कौन सी हड्डी? ओएड हड्डी। ओएड हड्डी से जुड़ी होती है, ये क्वेश्चन कई बार आ जाता है। जीभ जो होती है वो किस हड्डी से जुड़ी होती है? होएड हड्डी से, होएड हड्डी से जुड़ी होती है, जुड़ी होती है। कौन जुड़ी होती है भाई? जीभ जो है आपकी होएड हड्डी से जुड़ी होती है। ये क्वेश्चन आपका tongue से क्वेश्चन। उसके बाद देखना जीभ जो होता है, जीभ के बारे में और फैक्ट बताने से पहले तो मैं आपको बता दूं, जीभ स्वाद बताती है, लेकिन जीभ में जो होती है ना, मैं, मैं बताता हूं आपको, teeth के अंदर क्या लगे होते हैं, डॉट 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 मिलेंगे, ऐसे ऐसे आपको छिद्र मिलेंगे जिनको बोलते हैं टेस्ट बड्स। क्या बोलते हैं बच्चा? टेस्ट बड्स बोलते हैं। ये जो टेस्ट बड्स होते हैं, स्वाद कलिकाएं जो होती हैं, इनके ऊपर, इनके ऊपर एक परत होती है जिसको बोलते हैं पेपिला। क्या बोलते हैं बच्चा? पेपिला बोलते हैं। ये इंपॉर्टेंट है भाई, ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। स्वाद बताने का कार्य जो होती है वो कौन करती है? पेपिला। अगर डिटेल में पूछेगा, वैसे अगर बिल्कुल बेसिक पूछेगा तो स्वाद बताने का कार्य जीभ करती है, थोड़ा और डिटेल में जाएगा तो टेस्ट बड्स करती हैं, थोड़ा और डिटेल में जाएगा तो पेपिला करती हैं। क्लियर भी? तो ये तीन ही बातें आप याद रखना। अब जीभ को मैं बात करता हूँ, स्वाद तो अलग अलग प्रकार के होते हैं, स्वाद तो अलग अलग प्रकार के होते हैं, कोई खट्टा है, कोई मीठा है, कोई मतलब कुछ किसी किसी प्रकार का क्या होता है अभी स्वाद होता है। अब मैं बात करता हूँ स्वाद जो होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं और जीभ का कौन सा हिस्सा किस प्रकार के स्वाद का अनुभव करवाता है। तो देखिए मैं इसको tongue को दिखा देता हूं यहाँ पर, ये देखना, ये आपको tongue दिख रही है, क्लियर भी, ये है tongue, इसके अंदर टेस्ट बड्स लगे हुए हैं, मैं लगा देता हूं यहाँ पर ऐसे ऐसे टेस्ट बड्स लगे हुए हैं, टेस्ट बड्स के ऊपर पेपिला, पेपिला मौजूद है, ठीक है, पेपिला मौजूद है, ये मैंने आपको बता दिया है। ये हिस्से हैं, देखिए ये जो हिस्सा है आगे वाला हिस्सा, इसको अग्र भाग बोलते हैं, मैं लिख देता हूं अग्र भाग ताकि आपको करने में आसानी हो जाए। अग्र भाग, अगर का मतलब फोर पार्ट्स। ये पीछे वाला भाग जो होता है ये पश्च भाग होता है, पश्च भाग हिंड पार्ट होता है, ये पीछे का भाग होता है। ये साइड वाला भाग जो होता है इसको बोलते हैं बच्चा अपन क्या बता, पार्श्व, पार्श्व भाग, जिसको साइड अगल बगल का भाग बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद जो ये बीच का हिस्सा होता है, ये हिस्सा होता है, इसको बोलते हैं मिड पार्ट। ये जो हिस्सा होता है इसको बोलते हैं मिड पार्ट। क्या बोलते हैं बेटा, मिड पार्ट बोलते हैं। अब देखिए क्वेश्चन जो होता है, क्वेश्चन जो होता है वो स्वाद से आता है। अब देखिए इंग्लिश में लिखा हुआ, जिसको हिंदी नहीं, इंग्लिश हिंदी नहीं पता, मैं आपको बता देता हूँ। बिटर जो होता है, अब खुद सोच कर देखो, अब जीभ के स्वाद को भी अगर आप याद करोगे ना तो फिर आप कभी भी कुछ नहीं कर सकते। कुछ नहीं करना, मन में अपने मन में ले आओ, लेके आओ भी आप मीठा खा रहे हो या स्वीट चीज खा रहे हो, तो स्वीट कहां पर लगेगी, आगे जाके लगेगी। तो स्वीट जो चीज जो होती है, क्वेश्चन ऐसे ही आएगा डायरेक्ट, जीभ का कौन सा हिस्सा मीठे का अनुभव करवाता है, तो जीभ का अग्र भाग जो होता है वो मीठे का अनुभव करवाता है। अब खट्टा खा के देखो, जैसे ही आप खट्टा खाओगे साइड में जाके लगेगा, लगेगा या नहीं लगेगा? तो जीभ का कौन सा हिस्सा शोर, शोर का मतलब होता है खट्टा, खट्टे का अनुभव करवाता है, खट्टे का अनुभव करवाता है, तो कौन सा साइड का हिस्सा करवाता है। फिर क्वेश्चन पूछेगा जीभ का कौन सा हिस्सा कड़वे का अनुभव करवाता है, कड़वा का मतलब बिटर, कड़वा, तो कड़वा, कड़वी जो चीज होगी वो पीछे जाके लगेगी, कहां पर लगेगी, पीछे जाके, जीभ के पिछले हिस्से से। उसके बाद क्वेश्चन पूछेगा कि जीभ का कौन सा हिस्सा साल्टी का मतलब नमकीन, कौन सा नमकीन, जो आप चाउमीन पिज्जा बर्गर खाओ ना, चाउमीन पिज्जा बर्गर जितनी भी चीज है, तो ये मिड पार्ट में आप क्या कर रहे हो, खत्म कर रहे हो, सबसे ज्यादा यूज कर रहे हो। तो कौन सा हिस्सा करो अभी, नमकीन जो है वो आपको क्या करवाता है अभी, नमकीन मिड पार्ट जो है नमकीन का अनुभव करवाता है। क्लियर भी? तो ये जीभ के बारे में मैंने दस बारह बातें जितनी भी हैं वो मैंने आपको क्लियर करवाई हैं। क्लियर भी? उसके बाद नेक्स्ट ऑर्गन, नेक्स्ट ऑर्गन मैं बात करता हूँ teeth की। किसकी बात करता हूँ भाई, teeth की बात कर लेता हूँ। देखिए teeth ऐड कर लेता हूं मैं एक, एक स्लाइड, उसके बाद teeth का डायग्राम दिखा दूंगा मैं आपको। teeth थोड़ी बातें हैं जो मैं आपको बताऊंगा। teeth, ठीक है, दांत बोलते हैं जिसे। क्लियर भी? देखिए teeth जो होते हैं सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूं, जैसे हड्डियां होती हैं, हड्डी का मतलब बोन, ये एक बोन ही होती है, ये मान के चल सकते हो, बोन के ऊपर कवरिंग है ऐसे मान सकते हो, ठीक है। दांत जो चबाने का कार्य करते हैं, ये बात मैं आपको बताऊंगा नहीं क्योंकि आप सभी को पता है। अब देखिए दांत जो होते हैं, teeth जो होते हैं वो कैल्शियम कैल्शियम प्लस फॉस्फेट के बने होते हैं, कैल्शियम प्लस फॉस्फेट के बने होते हैं। क्वेश्चन बनता है बहुत बार, जो दांत की हड्डियां जो होती हैं वो किसकी बनी होती हैं? कैल्शियम प्लस फॉस्फेट की बनी होती हैं। कौन भी? आपके teeth. क्लियर भी? ये बात आपको पता होगा। जो दांत जो होती है इनका रूट वर्ड होता है ओडेंट या डेंट, ओडेंटोलॉजी, ओडेंटोलॉजी। teeth के अध्ययन को ओडेंटोलॉजी बोलते हैं या डेंटोलॉजी बोलते हैं, और teeth के डॉक्टर को डेंटोलॉजिस्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं भाई? डेंटोलॉजिस्ट बोलते हैं। teeth का रूट वर्ड है डेंट, डेंट रूट वर्ड किसका भी? teeth का रूट वर्ड है। नेक्स्ट की मैं बात करता हूं, teeth के बारे में ही बात करता हूं। अब देखिए teeth जो होते हैं वो अलग-अलग प्रकार के होते हैं। कुछ teeth ऐसे होते हैं जो एक बार टूटने के बाद दोबारा आ जाते हैं, क्लियर, उन जिनको टेम्परेरी teeth बोलते हैं, यानी कि मतलब टेम्परेरी टाइम के लिए, थोड़े समय के लिए, फिर टूट जाएंगे फिर वापस आ जाएंगे, क्लियर। कुछ teeth ऐसे होते हैं जो परमानेंट होते हैं। तो teeth को कितने भागों में विभाजित किया गया है? दो भागों में विभाजित। प्रकार नहीं, मैं बता रहा हूं भाग। तो क्वेश्चन बहुत बार आता है, दांतों के कितने भाग हैं, दांतों के कितने भाग हैं। तो teeth को दो भागों में विभाजित किया गया है। एक तो आपके टेम्पोरेरी, टेम्पोरेरी जिसको क्या बोलते हैं, अस्थायी दांत, अस्थायी दांत। और अस्थायी दांत जो होते हैं वो होते हैं बच्चों के, इसीलिए इनको चाइल्ड teeth भी बोलते हैं। और जो चाइल्ड teeth होते हैं उनको मिल्क teeth भी बोलते हैं, कि दूध के दांत भी बोलते हैं। क्लियर भाई, क्लियर भाई, बी चाइल्ड, मिल्क और टेम्परेरी teeth. दूसरे जो होते हैं वो होते हैं परमानेंट, परमानेंट, परमानेंट होते हैं स्थायी दांत। स्थायी का मतलब बिल्कुल स्थायी है, स्थायी का मतलब एक बार आने के बाद दोबारा नहीं जाएंगे, ऐसे teeth होते हैं। अब देखिए ये जो टेम्परेरी teeth होते हैं इनकी संख्या होती है बीस। कितनी होती है बच्चा? बीस होती है। बहुत बार क्वेश्चन आता है टेम्परेरी teeth की संख्या कितनी होती है? बीस होती है। एक बार टूट गए दोबारा आ जाएंगे। क्लियर है? बच्चों के दांत होते हैं, दूध के दांत ये कहलाते हैं। परमानेंट teeth जो होते हैं उनकी संख्या होती है बच्चा बत्तीस। अब सुनना भाई, जो अपन है एडल्ट जो है उनको परमानेंट teeth होते हैं। अब कई बार क्वेश्चन क्या होता है, बत्तीस ऑप्शन में ही नहीं होता है, बहुत बार देखने को मिलता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि अपने बत्तीस होते ही नहीं है। चार विजडम teeth होते हैं जो किसी के आते हैं किसी के नहीं आते हैं, जिसको अक्कल जाड़ अपन बोलते हैं। कई बार ऑप्शन में बत्तीस की जगह अट्ठाईस मिलता है और अट्ठाईस ही राइट आंसर होता है। अगर बत्तीस ऑप्शन में मिले तो बत्तीस राइट आंसर है, लेकिन बत्तीस मिलता नहीं है, इसलिए आपको अट्ठाईस पर जाना पड़ेगा। आप अपने अपने teeth को काउंट कर लेना, पता चल जाएगा कि teeth कितने होते हैं जो परमानेंट teeth. क्लियर भाई? अब सुनना, उसके बाद मैं बात करता हूं ये अट्ठाईस क्यों किए मैंने, प्लस में चार हैं जिनको विजडम teeth बोलते हैं, विजडम teeth बोलते हैं, जिनको अक्कल जाड़, हिंदी में अक्कल जाड़ बोलते हैं। अक्कल मतलब आए तो आए, ना भी आए, समझ रहे हो, अक्कल जाड़ आए तो आए, ना भी आए, इसका कोई भरोसा नहीं है। क्लियर भाई? तो ये बात याद रखना। उसके बाद अब देखिए teeth को मैं इसके प्रकार जो होते हैं चार प्रकार होते हैं। देखिए teeth के कितने प्रकार होते हैं बच्चा? चार प्रकार होते हैं। वैसे तो बत्तीस ऊपरली जा, निचली जा, अगल बगल, इसको चार भागों में विभाजित किया गया है और चार ही मतलब चार जो है प्रकार होते हैं। प्रकार का मतलब कार्य के आधार पर इनको प्रकार में बांटा गया है, बनावट के आधार पर इनको किसमें बांटा गया अभी प्रकार में बांटा गया। अभी इनकी बनावट जो होती है वो अलग अलग प्रकार की होती है। तो देखिए सबसे पहले तो मैं एक बार थोड़ा teeth दिखा देता हूं, यहाँ पर स्लाइड में शायद मिल जाएगा। ये देखना भाई, ये देखना, इधर इधर देखना, ये teeth है, ये लोअर जा है, ये अपर जा है। एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस, ये तो बहुत कम दिखा दिए भाई, ये डायग्राम गलत ले लिया भाई, ठीक है, डायग्राम अलग लेना था, ये गलत ले लिया भाई डायग्राम, ठीक है। चलो भाई इसको बनाते ही हैं, लो भाई बना ही लेते हैं इसको। नेक्स्ट एक स्लाइड ऐड कर लेते हैं। देखिए teeth जो होते हैं वो पहले तो मैं बताता हूं प्रकार, इसके टाइप बताता हूं, टाइप्स, teeth की टाइप्स इधर लिख देता, लिख रखे थे अपन टेम्परेरी teeth, यहाँ पर परमानेंट, ठीक है, ऐसे ही चलेंगे टेम्परेरी और परमानेंट। teeth की चार प्रकार है, टेम्परेरी की भी चार होती हैं, परमानेंट की भी चार ही होती है। कौन कौन से? इंसिजर, इंसिजर्स जिसको कृंतक बोलते हैं, हिंदी में कृंतक बोलते हैं, ठीक है। एक कैनाइन को रंदनक बोलते हैं, प्रीमोलर को अगर चूर्णक बोलते हैं, अगर चूर्णक बोलते हैं, और एक मोलर भाई, एक मोलर को चवर्णक बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चा? चवर्णक बोलते हैं। ये चार प्रकार होते हैं भाई किसकी? teeth की, ठीक है। आप ऐसे याद कर सकते हो I C P M, I C P M, incisor, incisor, canine, premolar और मोलर, ये चार प्रकार होते हैं बनावट के आधार पर। सेम टेम्परेरी परमानेंट teeth में भी यही होती हैं, चार के चार प्रकार होती हैं। क्लियर भी? तो अब देखिए मैं बताता हूं, ये जो टेम्परेरी teeth होते हैं बीस के अकॉर्डिंग होते हैं, ये जो होते हैं वो बत्तीस के अकॉर्डिंग। मैं बताना क्या चाह रहा था, बनावट के आधार पर इसको चार प्रकार है। देखिए एक अपर जा है और एक लोअर जा है, ठीक है, एक अपर जा एक लोअर जा। इसमें अपर जा जो होती है, मैं पहले परमानेंट के बता रहा हूं भाई, पहले किसके बता रहा हूं, परमानेंट teeth के बता रहा हूं। अपर जा जो होती है उसमें बत्तीस teeth होते हैं ना, सॉरी सोलह teeth होते हैं, आठ इधर। देखिए इसको दो भागों में विभाजित कर देता हूं, ये भाग है, एक यहां पर, एक दो, यहां पर दो, ये गोल बिल्कुल यू शेप में होते हैं, एक यहां पर, एक यहां पर, ये बिल्कुल वी शेप में नुकीला शेप का होता है, ठीक है। और यहां पर दो, एक दो, यहां पर तीन, एक दो तीन, ठीक है भाई। सेम ऐसे ही उधर होते हैं, सेम ऐसे ही उधर होते हैं। देखिए मैं बना देता हूं, यहां पर एक, दो, ये नुकीला तीन, ये यहां पर एक डब्लू, दो डब्लू, दो, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, ठीक है, ये तीन, ठीक है। तो आठ तो आपने इधर देखे, आठ इधर, आठ इधर और आठ इधर सेम होते हैं। ये जो इस, इस हिस्से में जैसे दांत होते हैं वैसे ही उधर होते हैं, ठीक है। ये चार ही प्रकार के होते हैं, मैंने आपको दिखाया। देखिए ये जो दो बनावट जो आपको दिख रही है ना यू शेप की, इनको बोलते हैं इंसिजर्स। ये जो नुकीला दिख रहा ना आपको, नुकीला, इनको बोलते हैं कैनाइन। जो आपको एक बार ऐसे करके दिख रहा ना, ऐसे करके डब्लू जो बनाया है मैंने, ठीक है, इसको जाड़ बोलते, जाड़ जाड़, ठीक है, इसको अगर चौड़ा प्रीमोलर बोलते हैं। और जो मैंने दो बार ऐसे करके बनाया ना, ऐसे करके दो बार ऐसे करके बोला, इसको बोलते हैं मोलर। क्या बोलते हैं? मोलर। तो आठ इधर, आठ उधर, आठ इधर, आठ उधर। अब मैंने क्या किया, बत्तीस को भाग कर दिया कितने से, चार से, मतलब चार भागों में विभाजित कर दिया आठ में। और ये आठ के अकॉर्डिंग ही एक फॉर्मूला बनता है जिसको अपन बोलते हैं teeth फॉर्मूला। क्या बोलते हैं भाई? teeth फॉर्मूला बोलते हैं। और यही समझाने के लिए मैंने ये सारा का सारा फंक्शन रचा है, ठीक है, क्योंकि कई बार बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि ये teeth फॉर्मूला बना कैसे है। अब देखिए मैं आपको बताता हूं, इसको मैं इरेज कर देता हूं, इसको इरेज कर देता हूं। अब देखिए इधर मैं आपको बताऊं, ये यहां पर मैं टेम्परेरी teeth लिख रहा हूं, यहां पर मैं यहां के लिए मैं एक बार टेम्परेरी teeth लिख रहा हूं, टेम्परेरी लिख रहा हूं, और यहां पर परमानेंट लिख रहा हूं, परमानेंट, ठीक है, परमानेंट। अब देखिए आठ के हिसाब से इसका ये teeth फॉर्मूला बताऊंगा भाई मैं, teeth फॉर्मूला परमानेंट के हिसाब से बत्तीस दांत होते हैं, परमानेंट के हिसाब से बत्तीस होते हैं, बत्तीस बटे में चार, आठ के हिसाब से आपको teeth फॉर्मूला मिलेगा, आठ के हिसाब से मिलेगा। और इसका teeth फॉर्मूला होता है बच्चा इक्कीस तेईस। कितना होता है परमानेंट का teeth फॉर्मूला होता है इक्कीस तेईस। कहने का मतलब एक हिस्से में इंसिसर दो, एक हिस्से में कैनाइन एक, एक हिस्से में प्रीमोलर दो और एक ही हिस्से में मोलर कितने भी तीन। अगर मैं बात करूं टोटल की, तो टोटल मैंने यहां पर चार से भाग किया था ना, एक हिस्से का है, तो चारों हिस्से के कितने हो जाएंगे, गुणा में चार, क्या हो जाएंगे, गुणा में चार, इधर भी गुणा में चार, इधर भी गुणा में चार, इधर भी गुणा में चार, यानी चार दूनी आठ, चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार तीन बारह। तो कई बार काउंटिंग से क्वेश्चन ऐसे पूछ लिया जाता है कि इंसिजर की संख्या कितनी होती है, और आप teeth फॉर्मूले के अकॉर्डिंग बता देते हो दो, लेकिन ये गलत है, ये teeth फॉर्मूला है, इसकी संख्या कितनी होगी, चार दूनी आठ। इधर मैं बात करूं तो एक, तो चार एकम चार, कैनाइन कितने होते हैं चार, प्रीमोलर कितने होते हैं चार दूनी आठ और चार तीन बारह। जब आप गुणा करोगे तो ये टोटल कितने बनेंगे भाई, बत्तीस बनेंगे। इस प्रकार से जो है आपका teeth फॉर्मूला होता है। टेम्परेरी teeth में क्या होती हैं, दो इंसिजर होते हैं, एक कैनाइन होता है, लेकिन किसकी एब्सेंस होती है? प्रीमोलर नहीं होते। और मोलर कितने होते हैं? दो होते हैं। तो ये कितने बन गए भाई? ये अपने बन गए पांच। अगर पांच ना चार से गुणा कराएंगे तो बीस हो जाएगा, और बीस से टेम्परेरी teeth होते हैं। ठीक है, तो ये जो है टोटल का टोटल कितने होते हैं भाई? बीस होते हैं। अब देखना भाई, इधर अगर मैं बात करूं बीस, इसकी गुणा करता हूं तो ये चार आ जाते हैं भाई, इसकी भी गुणा, सॉरी इसकी गुणा करता हूं तो आठ, इसकी गुणा करता हूं तो चार, जीरो, चार दूनी आठ। ठीक है, अगर टोटल करोगे आप तो बीस ही आपको मिलेगा। ये जो teeth फॉर्मूला है ये टेम्परेरी teeth फॉर्मूला है, टेम्परेरी teeth का teeth फॉर्मूला है, चाइल्ड teeth का teeth फॉर्मूला। अब सुनना भाई, ये आपको क्लियर हो गया होगा teeth फॉर्मूला बिल्कुल। अब इनको बा-, बांटा इसलिए गया है क्योंकि कार्य क्या आधार। अब देखिए ये जो दांत जो होते हैं इनको जो पहले जो होते हैं इंसिजर्स को, जो बच्चों को सबसे पहले आते हैं, इनको स्माइली teeth बोलते हैं। स्माइली का मतलब हंसने वाले दांत बोलते हैं, हंसी के दांत बोलते हैं। सबसे पहले यही दांत आते हैं। ठीक है, इनका कार्य होता भी काटने का। कार्य क्या होता है अभी? काटने का कार्य होता है। क्वेश्चन आपसे यही पूछेगा कि काटने का कार्य किसका होता है, तो काटने का कार्य किसका होता है? इंसिजर का होता है। कहने रंधनक का कार्य क्या होता है? देखिए नुकीला है, पहले शिकारी होते थे अपन तो मांस फाड़ने के काम आते थे, आजकल इनकी संख्या जो ये फाड़ना का कार्य क्या अभी फाड़ना। ये शेर, चित्ता, भालू, कुत्ता, बिल्ली, इनके जो होते हैं नुकीले दांत होते हैं, आज भी ये शिकार करते हैं। पहले अपन शिकार करते थे तो अपने लंबे लंबे दांत होते थे ये, ये वाले दांत, लेकिन अब ये छोटे हो गए हैं। छोटे होने का रीजन यही है क्योंकि अपन शिकार नहीं करते हैं, अपन फाड़ने का काम कम करते हैं। क्योंकि इवोल्यूशन की थ्योरी ये कहती है अगर जिस ऑर्गन की आपको जरूरत नहीं है तो वो धीरे धीरे क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। पहले अपने पूंछ होती थी लेकिन उसकी जरूरत नहीं थी तो धीरे धीरे क्या होगी भी, खत्म हो गई। इसका फाड़ने का, उसका काटने का, इन दोनों का चबाने का कार्य है, चबाने का, चबाने का और इसका चबा के मिलाने का, चबा के मिलाने का। क्लियर भी क्लियर है। तो देखना इंसिजर से एक क्वेश्चन और आ जाता है अभी। क्वेश्चन क्या आता है अभी, जो हाथी का दांत जो होता है ना, जो बाहर की तरफ निकला हुआ होता है। अब देखिए बच्चा कई बार क्वेश्चन ये आता है हाथी के कितने दांत होते हैं, तो भाई हाथी के टोटल दांत तो छब्बीस होते हैं भाई। टोटल दांत कितने होते हैं? छब्बीस। दो मत करे आना कभी भी, टोटल दांत छब्बीस होते हैं। लेकिन यहां पर बात करता हाथी के जो निकले हुए जो दो दांत होते हैं ना, वो क्या इंसिजर होते हैं, इंसिजर होते हैं जो निकलते हैं। तो कई बार क्वेश्चन आता है हाथी के दांत, हाथी के दांत जो बाहर की तरफ निकले हुए होते हैं वो किस प्रकार के दांत होते हैं, तो इंसिजर दांत होते हैं। क्लियर भी। कैनाइन जो कुत्ता, बिल्ली, बकरी जो मतलब, अ, शिकार करने वाले जितने भी जंतु जिनके लंबे लंबे होते हैं, ठीक है, कैनाइन होते हैं, फाड़ने के काम आते हैं। एक भी यहां से क्वेश्चन जो आता है ना वो फंक ऑफ स्नैक से आता है, फंक ऑफ स्नैक से आता है। फंक ऑफ स्नैक का मतलब सांप के जो दांत जो होते हैं ना, जो डंक मारते हैं, वो जो होते हैं ना, वो आपके कौन से होते हैं भी कैनाइन होते हैं। ये बात आप याद रखना, बहुत बार क्वेश्चन आता है। क्लियर भाई? तो ये आपका पूरा का पूरा फंडामेंटल था दांत का। क्लास थोड़ी बड़ी हो गई है, ठीक है। इसके दांत, दांत teeth का ना एक डायग्राम थोड़ा गलत सिलेक्ट हो गया है, ठीक है। ये डायग्राम सिलेक्ट तो किया था लेकिन वो गलत सिलेक्ट हो गया। इसको अच्छा सा सिलेक्ट करके कल वाली में रिवीजन जब करवाऊंगा ना तो इसका पोर्शन एक दो रहा है, पोर्शन का मतलब इसकी जो स्ट्रक्चर जो है उसको भी मैं करवाऊंगा, पूरे के पूरे को अच्छे से पूरा का पूरा कंप्लीट करेंगे। दो दिन लग जाएंगे। digestive system थोड़ा बड़ा चैप्टर है। इस क्लास को हमें यहीं पर खत्म करना पड़ेगा, ठीक है। और मिलेंगे हमारी अगली क्लास के साथ। आप लोगों से मतलब एक ही कहना चाहूंगा, अपने व्यक्तित्व को, अपनी पर्सनैलिटी को इतना अच्छा करो कि समाज का हर व्यक्ति आप पर विश्वास करे, भरोसा करे, ठीक है। थोड़ा पढ़ाई की तरफ ध्यान दो। अगर आप पढ़ोगे, अगर आज तैयारी करोगे तो कल आपका क्या होगा, अभी अच्छा होगा। सिंपल सी बात है। ये मत सोचना आज एग्जाम नहीं है तो आज नहीं पढ़ेंगे, एग्जाम आएगा तभी पढ़ेंगे। आज जब आप पढ़ोगे ना तो ही आपका एग्जाम। क्लियर अभी? तो आप बस मेरी एक ही आपसे गुजारिश है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक आप पहुंचाएं। आप ही हो जो इसको पहुंचा सकते हो, ठीक है। क्लियर भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो के साथ। धन्यवाद।